What's up guys, I hope you are doing well. I am VeeR, welcome to Study Lover. First of all congratulation to all of you. आप लोगों ने बहुत ही अच्छे से टेस्ट को किया और बहुत ही अच्छे से आप लोगों का मोटिवेशन दिखा टेस्ट के लिए, तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा देखकर। तो देखिए अब आगे से भी मैं इस टेस्ट को बहुत ही अच्छे से कंडक्ट कराऊंगा। अब की बार तो मैंने सारे स्टैटिक क्वेश्चन दिए थे, आगे से जो कोशिश करूंगा क्या करूंगा, इसमें ओल्ड क्वेश्चन भी डाला करूंगा जो कि ओल्ड एग्जामों में पूछे जा चुके हैं, UPSC, SSC या Banking में सब में। इसके अलावा क्या करूंगा, करंट अफेयर से रिलेटेड भी क्वेश्चन डाला करूंगा जो कि POLITY के करंट अफेयर है ओनली, ठीक है ना। तो POLITY के जो करंट अफेयर है वो भी आप लोगों को क्वेश्चन में देखने को मिला करेंगे। तो एक अच्छे अच्छे वाला टेस्ट हुआ करेगा, एक कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट हुआ करेगा, जिससे कि आप लोग अच्छे से इसको एंजॉय कर सके और अपनी प्रिपरेशन को एक सही डायरेक्शन दे सके, ठीक है। तो ये हमारा जिस तरीके से हमने पहले डिसाइड किया था तो उसी शेड्यूल पर रहेगा ये ये संडे को पोस्ट किया करूंगा मैं आप लोगों को, ठीक है। और मैक्सिमम अगर आप लोग बोलेंगे तो सैटरडे को भी पोस्ट कर दिया करूंगा, क्योंकि कई बार संडे को दूसरे टेस्ट रहते हैं तो सैटरडे को भी पोस्ट कर दिया करूंगा। वैसे संडे या सैटरडे के अलावा तीसरा दिन नहीं रहेगा, इन्हीं दो दिनों में से एक दिन होगा हमारा। और देखिए जिस तरीके से हमारे पॉलिटिकल लेक्चर चल रहे हैं तो उसमें भी आज से अब तक जो चल रहा था वो ओवरव्यू चल रहा था POLITY का, ठीक है। अब जो चलेगा वो POLITY का टॉपिक वाइज चलेगा। जिस तरीके से आज का जो टॉपिक होगा वो टॉपिक होगा प्रीएम्बल। तो प्रीएम्बल किस तरीके से Constitution का पार्ट है या नहीं है, प्रीएम्बल का क्या फंडा है, अमेंडमेंट क्या हुआ, इसको अमेंड कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, तो कंप्लीट जो इन्फॉर्मेशन रहेगी वो प्रीएम्बल के बारे में रहेगी, ठीक है। तो यहां से असली POLITY स्टार्ट होती है अब आप लोगों की। वैसे पुराने लेक्चर देखना बहुत ही जरूरी है क्योंकि वहां से आप लोगों को पूरा बेस बन जाएगा कि पूरी POLITY में हम करने क्या जा रहे हैं, ठीक है। तो जो भी अब यहाँ से स्टार्ट करने जा रहा है पुराने लेक्चर देखिए जिससे कि उसका पूरा बेस बन जाए, पर यहाँ से अब टॉपिक वाइज चलेगा। अब, अब आपको क्या करना है, आप जितने भी यहाँ पर देखिए हमारे लेक्चर हो चुके हैं उनका रिवीजन करना है अच्छे से, जिससे कि आप अच्छे से पकड़ बना सके आने वाले लेक्चर में। तो इसमें मैं करंट अफेयर POLITY से रिलेटेड वो भी साथ साथ लेके चलूंगा, पुराने क्वेश्चन जो पूछे गए हैं एग्जाम में वो भी बताता रहूंगा साथ साथ में। और इसके अलावा और भी जो अमेंडमेंट वगैरह भी जो हुए हैं वो सब आप लोगों का कॉम्प्रिहेंसिव लेक्चर यहाँ पर हुआ करेगा। तो अब आप इसको क्या करना है, आप लोगों को जो फेसबुक पर या फिर आप लोग जहां पर भी टेलीग्राम पर जहां पर भी हैं PDF आप लोगों को मिले, जो भी लेक्चर वगैरह मिले, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर कीजिए, क्योंकि जिस जो अब तक कनेक्ट नहीं हुआ है वो अब यहाँ से इससे कनेक्ट हो सके, ताकि POLITY से आगे से अच्छे से कनेक्ट बनाकर अपना चल सके और आगे नुकसान ना झेलना पड़ेगी। काफी बच्चे ऐसे करते हैं, मुझे कमेंट आते हैं सर आपने बताया नहीं POLITY चल रही है यहाँ पर, तो मतलब मैं कहाँ पर बताऊँ यार, मैं फेसबुक पर इसको पोस्ट कर सकता हूँ या फिर अपना टेलीग्राम पर पोस्ट कर सकता हूँ या फिर अपने लेक्चर के अंदर बोल सकता हूँ। इसके अलावा आप लोग क्या बताइए, मतलब कहाँ पर मैं बताऊँ आप लोगों को, और तो इसे फालतू थोड़ी ना बता सकता हूँ। तो इसी आगे देखिए आप लोगों की ड्यूटी बन जाती है, ठीक है। आप लोग जितना ज़्यादा हो सके अब इसको शेयर कीजिए, ओके, जिससे कि ये ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंटों तक पहुंच सके और वो इसका फायदा उठा सके। ये आप लोगों की ड्यूटी है, मेरी ड्यूटी है लेक्चर बनाना, बाकी ड्यूटी आपकी है, आपको भी अपनी ड्यूटी पूरी करनी है, ओके।
और अब आंसर की बात कर लेते हैं। जितना भी इसके आंसर की है उसकी PDF मैं अभी अपलोड करने वाला हूँ। अपलोड PDF आप लोगों को यहाँ पर मिलेगी और यहाँ पर मिलेगी, दोनों जगह आप लोगों को PDF मिल जाएगी। तो ये भी आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि लेक्चर नहीं देखते हैं। अगर लेक्चर नहीं देखते हैं, कम से कम पेपर दें, वो अपना पेपर देने से उनसे उनको फायदा हो जाए, क्योंकि पेपर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो कम से कम पेपर देंगे तो उनकी एक Study जो है वो एक डायरेक्शन में चलती रहेगी। तो कम से कम आप लोग ये PDF वगैरह शेयर कर दिया कीजिए, जो लेक्चर नहीं देख रहे हैं उनको भी फायदा हो जाए, ओके। और इसके अलावा मैं आप लोगों से एक बात और बोलना चाहता हूँ। देखिए यार, अगर मैं यहाँ पर कोई लेक्चर ले रहा हूँ तो मान लीजिए टेस्ट मैंने यहाँ पर लिया, तो आंसर की भी आप लोगों को यहीं पर ही दूंगा ना। आप लोग Study आईक्यू के नीचे मेरे डिस्कशन के नीचे पूछते हैं कि सर की कहाँ मिलेगी, तो ये अच्छी बात नहीं है। आप लोग अगर यहाँ पर डिस्कशन सुन रहे हैं तो इसका मतलब ये थोड़ा ना कि मैं आपको की वहाँ पर दूंगा जाकर, की भी आप लोगों को यहीं पर ही मिलेगी, ओके। तो जो वहाँ पर कर रहा हूँ उससे रिलेटेड वहाँ पर आप लोग डाउट पूछिए, और जो यहाँ पर है उससे रिलेटेड यहाँ पर डाउट पूछिए आप लोग, ओके। तो ये थोड़ा सा आप लोग सेपरेट बना के रखिए, तो आप लोगों से गुजारिश है ये। इसके अलावा देखिए शाम को एंजॉय कीजिएगा, 5 बजे आप लोगों को लेक्चर मिल जाएगा। जितना ज़्यादा हो सके उसका यहाँ से कम से कम आप लोगों को बहुत ज़्यादा सीरियस होकर चलना है, क्योंकि यहाँ वाला जो अब ये टॉपिक चल जाएगा ये काफ़ी आप लोगों को एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में, ये आप लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट पहुँचाने वाला है। और लेक्चरों को ऐसे मत सुनिए कि आप लोगों को बस एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है। ये हमारा Constitution है यार, तो हमारे Constitution के बारे में कम से कम हम लोगों को इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, हम लोगों को पता होना चाहिए। तो अपने Constitution को जितना ज़्यादा जाने उतना ज़्यादा कम है, ठीक है। तो अपने Constitution के बारे में जाने, अपने राइट्स जाने, अपनी ड्यूटी ड्यूटीज जाने, जिससे आप लोगों को पता चले क्या क्या Constitution ने हमको राइट प्रोवाइड करा रखे हैं, तो वो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इंजॉय करें। और ये शेयर करने के लिए मैं इसलिए भी बोल रहा हूँ, देखिए Constitution है ये, लोग भी सुनेंगे, अगर कोई पढ़ भी नहीं रहा है, बहुत से ऐसे ऐसे स्टूडेंट है जो लेक्चर सुनते हैं, ठीक है, तो उनको भी फायदा हो जाएगा। तो ये भी इसीलिए मैं थोड़ा बोल रहा हूँ आप लोगों को शेयर करें ताकि अपने राइट्स का लोगों को पता चले, हमारी सोसाइटी में इसका और ज़्यादा फायदा हो दूसरों को, वो समझ सके कि एक्चुअल में है क्या हमारे जो राइट्स जो Constitution ने दे रखे हैं, ओके। तो बस यही मेरा पर्पज है, बाकी तो आप लोगों की ड्यूटी है, जो आप लोगों को अच्छा लगे वो आप लोगों को करना है। तो आंसर आप लोगों को मिल जाएंगे यहाँ पर। तो इस आज के लिए इतना ही। Thanks a lot for listening. जय हिंद।